क्या शिवलिंग को तुलसी के पौधे में या उसके आसपास रखना चाहिए? ध्यान रहे, गलती से भी तुलसी में न जाए शिवलिंग पर चढ़ा हुआ पानी या फिर जल, वरना कई सावन निकल जाएंगे भोलेनाथ को मनाने में। हिंदू धर्म की प्रत्येक पूजा में तुलसी का अपना अलग ही महत्व होता है और भगवान विष्णु की प्रिय होने की वजह से लक्ष्मी रूप माता तुलसी के बिना भगवान कोई प्रसाद तक ग्रहण नहीं करते हैं। लेकिन तुलसी भगवान शिव और गणपति की किसी भी पूजा में नहीं चढ़ाई जाती है। आखिर इसकी क्या वजह है जिसकी वजह से माता तुलसी भगवान शिव और गणपति द्वारा पसंद नहीं की जाती है? आइए जानते हैं और ये जानने के लिए मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल mahkar sansar में। पूर्व जन्म में तुलसी का नाम वृंदा था और वो जालंधर नाम के राक्षस की पत्नी थी। वो राक्षस वृंदा पर काफ़ी जुल्म करता था। ये देखने के बाद जालंधर को सबक सिखाने के लिए भगवान शिव ने भगवान विष्णु से आग्रह किया। जब विष्णु जी ने छल से वृंदा का पति व्रत धर्म भंग कर दिया, बाद में जब वृंदा को ये बात पता चली कि भगवान विष्णु ने उनका पतिव्रत धर्म भंग किया है, तो उन्होंने विष्णु जी को श्राप दिया कि आप पत्थर के बन जाओगे। तब विष्णु जी ने तुलसी को बताया कि मैं तुम्हारा जालंधर से बचाव कर रहा था, अब मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम लकड़ी की बन जाओगी। इस श्राप के बाद वृंदा कालांतर में तुलसी का पौधा बन गई थी। शिव जी की पूजा में तुलसी की जगह बेलपत्र चढ़ाए जाते हैं क्योंकि तुलसी शापित है, उनको श्राप मिला हुआ था। दूसरा, शिव जी की पूजा में तुलसी पत्र इसलिए भी नहीं चढ़ाए जाते हैं क्योंकि वे भगवान श्री हरि की पटरानी हैं और तुलसी जी ने अपनी तपस्या से भगवान श्री हरि को पति रूप में प्राप्त किया था। एक कहानी और प्रचलित है कि क्योंकि भगवान गणेश जी को भी तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ाए जाते हैं और वो किस कारण से है, आइए जानते हैं। एक बार की बात है, गंगा किनारे जो है वो भगवान गणेश जी तप कर रहे थे, तो वहीं माता तुलसी अपनी विवाह की इच्छा को पूर्ण करने के लिए तीर्थ यात्रा कर रही थी। तभी तीर्थ स्थलों का भ्रमण करते हुए उस दिन वो गंगा के किनारे आ पहुंची, जहां भगवान गणेश जो थे वो तप कर रहे थे। भगवान गणेश को तप करते देख वो उन पर मोहित हो गई और उन्होंने भगवान गणेश जी से विवाह का मन बना लिया। उन्होंने गणेश जी की तपस्या को भंग करके उनके सामने विवाह का प्रस्ताव रख दिया। तपस्या भंग होने पर गणेश जी बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने विवाह के प्रस्ताव को ठुकरा दिया और कहा कि वो ब्रह्मचारी हैं। और इस बात से गुस्साई माता लक्ष्मी ने भी गणेश जी को श्राप दिया और उन्होंने कहा कि उनके आगे जाकर दो विवाह होंगे। इस पर गणेश जी ने भी उनको उल्टा श्राप दे दिया और कहा कि उनका विवाह एक असुर शंखचूर्ण से होगा। राक्षस की पत्नी होने का श्राप सुनकर तुलसी जी ने गणेश जी से माफ़ी मांगी। तब भगवान गणेश ने उन्हें क्षमा दान देते हुए कहा कि वे सतयुग में भगवान विष्णु और कृष्ण जी के प्रिय होने के साथ साथ कलयुग में संसार को जीवन और मोक्ष देंगी, लेकिन मेरी पूजा में तुलसी चढ़ाना अब अशुभ माना जाएगा। उसी दिन से भगवान गणेश जी की पूजा में कभी भी तुलसी नहीं चढ़ाई जाती है। इसीलिए शिवलिंग को तुलसी के पौधे के गमले में भी नहीं रखा जाता है ताकि उसकी पत्तियां गलती से भी शिवलिंग पर टूटकर ना गिर जाए। आपको शिवलिंग को घर के पूजा मंदिर में ही रखना चाहिए या फिर आप कहीं और स्थापित कर सकते हैं, लेकिन tulsi ke gamle में बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि तुलसी भगवान शिव को नहीं चढ़ाई जाती है और इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बता चुकी हूँ। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके काम आएगी। जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की वीडियोज़ आपको मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय शिव शंकर, जय भोलेनाथ।